हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hypothyroidism के बारे में। दोस्तों, hypothyroidism वो कंडीशन होती है जिसके अंदर हमारी बॉडी के अंदर जो थायराइड हार्मोन है उसकी कमी होने लगती है। हमारा थायराइड ग्लैंड अंडर एक्टिव हो जाता है, पूरी तरह काम नहीं करता है। ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। अगर हम स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो पूरी दुनिया में करीब 12% लोग ऐसे हैं जो कि इस प्रॉब्लम से पीड़ित हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ज़्यादातर इसमें से वो लोग होते हैं जिनको इनिशियल stages में इस बात का अंदाज़ा ही नहीं होता है कि उनके अंदर थायराइड हार्मोन की कमी हो रही है। ऐसे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम इन लक्षणों को समझ लें ताकि समय रहते हम अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम हमारे साथ होने वाली होती है तो उसको समझ जाएं और सही समय पे उसका इलाज भी करा सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं, जहां मैं आपको बताने वाला हूं 10 ऐसे साइन एंड सिम्टम्स जो कि आपके अंदर थायराइड हार्मोन की कमी की तरफ इशारा करते हैं। दोस्तों, ये जो लक्षण है ये सबसे कॉमनली पाया जाता है उन लोगों के अंदर जिनके अंदर थायराइड हार्मोन की कमी होती है। यानी ऐसे लोग हर टाइम थका हुआ महसूस करते हैं, हर टाइम सुस्त रहते हैं, हर टाइम उन्हें नींद आती रहती है, आलस आता रहता है। ये कुछ एक ऐसे लक्षण हैं जो कि इशारा करते हैं कि भाई आपके अंदर जो थायराइड हार्मोन है वो कम बन रहा है। देखिए, जो थायराइड हार्मोन होता है ये हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी को बैलेंस करने का काम करता है। तो अगर इसकी कमी होती है तो उसकी वजह से हमारा जो एनर्जी बैलेंस है वो बिगड़ जाता है और इस तरह के सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं। वैसे तो देखिए, कमज़ोरी या थकापन या सुस्ती या ज़्यादा नींद आना ये और भी बहुत सारी डिजीज़ेस में आपको मिल सकता है, लेकिन अगर आपको कोई एक्सप्लेनेशन नहीं मिल रहा है, अगर आपके अंदर और कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, आप नहीं समझ पा रहे कि किस कारण से आपको ये हो रहा है, तो ये इशारा करता है कि आपके अंदर थायराइड हार्मोन की कमी हो सकती है। दूसरा सबसे कॉमन लक्षण जो कि अंडर एक्टिव थायराइड ग्लैंड की तरफ इशारा करता है, hypothyroidism की तरफ इशारा करता है, वो है अनएक्सपेक्टेड वेट गेन। अगर आपका वेट जो है वो अनएक्सपेक्टेडली बढ़ता जा रहा है बिना किसी वजह के, तो ये भी एक लक्षण हो सकता है, एक इशारा हो सकता है कि आपके अंदर थायराइड हार्मोन की कमी हो रही है। देखिए, जो थायराइड हार्मोन होता है ये हमारी बॉडी के अंदर जो एनर्जी लेवल्स होते हैं वो मेंटेन करता है। अगर थायराइड हार्मोन की कमी हो जाती है तो उसकी वजह से हमारा जो बेसल मेटाबॉलिक रेट है, यानी वो मेटाबॉलिज्म जो रेस्ट के टाइम पे होता है, यानी रेस्ट के टाइम पे हम जितनी एनर्जी बर्न करते हैं, हमारी बॉडी जितनी कैलोरीज बर्न करती है, उसको बोलते हैं बेसल मेटाबॉलिक रेट।
अगर आपके अंदर थायराइड हार्मोन कम हो जाता है तो ये बीएमआर भी कम हो जाता है और इसकी वजह से हमारी जो बॉडी है वो कैलोरीज को कम बर्न करती है। जो खाना हम खाते हैं उसमें से जो कैलोरीज हमें मिलती हैं उन कैलोरीज को हमारी जो बॉडी है वो स्टोर करना शुरू कर देती है फैट्स की शक्ल में, और इसकी वजह से जो हमारा मोटापा है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। स्पेशली जो इसका एक पैटर्न होता है उस पैटर्न के अंदर आपको पेशेंट के अंदर आंखों के नीचे भारीपन या स्पेशली जब सुबह सो के उठते हैं तो उस टाइम मुंह के ऊपर भारीपन या सूजन महसूस होती है। हाथ जो है वो काफ़ी मोटे-मोटे हो जाते हैं, गद्दे जैसे हाथ हो जाते हैं। ये कुछ ऐसे लक्षण हैं जो कि इशारा करते हैं hypothyroidism की तरफ, जिसकी तरफ आपको ध्यान देना चाहिए। और अगर ऐसा कुछ आपको महसूस हो रहा है तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके अपना थायराइड का चेकअप कराना चाहिए। hypothyroidism का तीसरा लक्षण ये होता है कि आपको ठंड जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा लगनी शुरू हो जाती है। अगर आपको पहले ज़्यादा ठंड नहीं लगती थी और अब अचानक से सर्दी के मौसम में या किसी ठंडी जगह पे आपको अनबेरेबल ठंड का एहसास होता है तो ये भी एक लक्षण है, एक सिम्टम है जो कि इशारा करता है कि शायद आपका जो थायराइड हार्मोन है वो कम बन रहा है। देखिए, जैसा कि मैंने आपको अभी तक बताया कि जो थायराइड हार्मोन होता है ये हमारी बॉडी के अंदर जो मेटाबॉलिज्म है उसको मेंटेन करने का काम करता है, कैलोरीज को बर्न करने का काम करता है। तो अगर हमारी बॉडी के अंदर थायराइड हार्मोन की कमी हो जाती है तो उसकी वजह से आप जाहिर सी बात है कि हमारी बॉडी में जो कैलोरीज हैं वो कम बर्न होती हैं, और जब कैलोरीज कम बर्न होंगी तो हमारी बॉडी कम हीट जनरेट करेगी। इसको आप ऐसे समझिए कि अगर आप मान लीजिए वर्कआउट करते हैं या भागते दौड़ते हैं तो उस टाइम आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगनी शुरू हो जाती है। ये गर्मी इसीलिए लगती है क्योंकि उस टाइम आपकी बॉडी जो है वो ज़्यादा हीट जनरेट कर रही है, ज़्यादा कैलोरीज को बर्न कर रही है। बट hypothyroidism के केस में ऐसा नहीं होता है। आपकी जो बॉडी है वो कम कैलोरीज को बर्न करती है, ज़्यादा कैलोरीज को स्टोर करना शुरू कर देती है, तो इसकी वजह से आपको ठंड का एहसास ज़्यादा होता है। चौथा लक्षण होता है जॉइंट पेन्स या मसल पेन्स या मसल सोरनेस। दोस्तों, अगर हमारे अंदर hypothyroidism होता है तो उसकी वजह से हमारी बॉडी में कैटाबॉलिक एक्टिविटी बढ़ जाती है। कैटाबॉलिक एक्टिविटी का मतलब है कि हमारी बॉडी अपने ही टिश्यूज़ को ब्रेक डाउन करके उसके एनर्जी के तौर पे उसको यूज़ करना शुरू कर देती है। इसे बोलते हैं कैटाबॉलिक एक्टिविटी। अब होता क्या है कि अगर आपके अंदर थायराइड हार्मोन कम हो जाता है तो ये कैटाबॉलिक एक्टिविटी आपकी मसल्स को और टिश्यूज़ को ब्रेक डाउन करना शुरू कर देती है। इसकी वजह से आपकी जो मसल्स हैं वो कमज़ोर होने लगती हैं, आपके जॉइंट्स पे प्रेशर बढ़ने लगता है, आपकी मसल्स के अंदर क्रैम्प्स ज़्यादा आने लगते हैं, दर्द रहने लगता है, आपको थोड़ा बहुत चलने से भी पेन हो जाता है या थोड़ा बहुत आप देर खड़े रहे तो आपकी जो है टांगें वो भर सी जाती हैं, दर्द होने लगता है। इस तरह की अनएक्सप्लेन्ड पेन और सोरनेस और वीकनेस अगर जॉइंट्स में आपको महसूस हो रही है तो ये भी एक इशारा होता है कि आपके अंदर hypothyroidism की शिकायत हो सकती है। दोस्तों, थायराइड हार्मोन की कमी की वजह से हमारे जो हेयर फॉलिकल्स होते हैं उनके अंदर ग्रोथ होनी जो है वो रुक जाती है, वो रीजनरेट होने बंद हो जाते हैं और उसकी वजह से हमारे अंदर बाल्डनेस की शिकायत आने लगती है, हमारे बाल झड़ने लगते हैं, गंजापन आना शुरू हो जाता है। ये भी एक बहुत कॉमन सिम्टम है hypothyroidism के केस में। और अगर इस तरह का सिम्टम आपको नज़र आ रहा है, अगर आपको कोई रीज़न समझ में नहीं आ रहा है कि आपके बाल क्यों झड़ रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको hypothyroidism की वजह से बाल गिरते हैं और बाल गिरने के बाद आपके जो बचे हुए बाल हैं वो काफ़ी ब्रिटल होने लगते हैं, यानी सख्त होने लगते हैं, सूखे सूखे रूखे से होने लगते हैं, रफ होने लगते हैं और घुंघराले से होने लगते हैं। अगर इस तरह का पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है तो ये तो क्लियर कट साइन होता है कि आपके अंदर hypothyroidism है। बट इसके अलावा भी अगर इस तरह की शिकायतें आपको नहीं दिख रही हैं, सिर्फ हेयर फॉल हो रहा है या थिनिंग ऑफ हेयर आपको दिख रहा है, यानी आपके जो बाल हैं वो पतले होते जा रहे हैं, हल्के होते जा रहे हैं, तो ये एक लक्षण होता है जो इशारा करता है hypothyroidism की तरफ। जिन लोगों के अंदर hypothyroidism होता है उन लोगों की स्किन अक्सर जो है वो ड्राई होती है और उसमें इचिंग काफ़ी ज़्यादा होने लगती है। वैसे तो ड्राई स्किन होना एक आम बात है, सर्दी के मौसम में भी ड्राई स्किन हो जाती है, या आपकी स्किन के अंदर इचिंग होना भी एक बहुत कॉमन सिम्टम है जो कि अलग-अलग तरह की दूसरी बीमारी में भी हो सकता है। लेकिन अगर अभी तक जितने भी लक्षण मैंने आपको बताए उन लक्षणों के साथ आपको ड्राई स्किन और इची स्किन महसूस हो रही है, खुजली महसूस हो रही है, तो ये एक इशारा है जो कि आपको बताता है कि आपका थायराइड ग्लैंड कम हो रहा है और आपको hypothyroidism हो सकता है। पॉइंट नंबर सेवन और एट मैं आपको एक साथ ही बता देता हूं क्योंकि ये दोनों बहुत छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, अलग-अलग बताने से उसको कोई फ़ायदा नहीं है। तो पहली चीज़ तो ये कि आप अगर hypothyroidism के पेशेंट होते हैं तो आपके अंदर डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है। hypothyroidism जो है ये लिंक्ड होता है डिप्रेशन के साथ। एग्जैक्टली क्या रिलेशन है, किस तरह से hypothyroidism के पेशेंट्स के अंदर डिप्रेशन आना शुरू होता है, ये अभी तक अनक्लियर है, कुछ इसका अभी साइंटिफिकली पता नहीं लगा है, बट प्रैक्टिकली क्लिनिकली ये देखा गया है कि जिन लोगों को hypothyroidism होता है वो लोग ज़्यादा प्रोन होते हैं डिप्रेशन के लिए। इसके साथ साथ दूसरा जो सिम्टम है जो कि बहुत कॉमनली देखा जाता है वो ये कि अगर आपके अंदर थायराइड हार्मोन कम बन रहा है तो उसकी वजह से आपके अंदर मेंटल फॉगीनेस महसूस होती है, आपको चीज़ों को कंसंट्रेट करने में प्रॉब्लम होती है, आपकी मेमोरी वीक होनी शुरू हो जाती है। यानी आप कह सकते हैं कि आपका जो ब्रेन है, जो माइंड है, आपको वो ऐसा लगता है जैसे उसमें धुआं भरा हुआ है, आपको कुछ याद नहीं रहता है, किसी चीज़ के बारे में कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं और कुछ भी चीज़ कहीं रख के भूल गए या कहीं जाना था तो जा नहीं पाए या फिर किसी का नाम भूल गए, इस तरह की जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ये आपके साथ होने शुरू हो जाती हैं क्योंकि आपकी जो मेमोरी है वो कमज़ोर होने लगती है hypothyroidism की वजह से। नवा लक्षण जो कि hypothyroidism के केस में आपके अंदर हो सकता है वो है कॉन्स्टिपेशन।
वैसे ये कॉन्स्टिपेशन का जो लक्षण है ये hypothyroidism के केस में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, बट स्टिल ये देखा गया है कि बहुत सारे पेशेंट्स जिनके अंदर थायराइड हार्मोन कम होता है उनके अंदर कॉन्स्टिपेशन डेवलप होना शुरू हो जाता है। तो अगर सिर्फ आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है तो ये तो इशारा नहीं करता कि आपके अंदर hypothyroidism हो सकता है, बट अगर बाकी दूसरे लक्षणों के साथ आपको कॉन्स्टिपेशन भी फील हो रहा है तो ये कहीं ना कहीं एक क्लैरिटी प्रोवाइड करता है आपको कि आपके अंदर भाई जो थायराइड हार्मोन है वो अंडर एक्टिव है, आपका थायराइड ग्लैंड कम काम कर रहा है। लास्ट जो पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा hypothyroidism के केस में वो है इरेगुलर मेंसेस या फिर हैवी ब्लीडिंग। ये जो पॉइंट है ये स्पेसिफिकली है गर्ल्स के लिए या वुमेन के लिए। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा इरेगुलर मेंसेस हो रहे हैं, आपकी जो साइकिल हर टाइम डिस्टर्ब रहती है, या फिर अगर जो ब्लीडिंग होती है ड्यूरिंग मेंसेस वो बहुत हैवी होती है, तो ये दोनों ही चीज़ें इशारा करती हैं कि हो सकता है आपका जो थायराइड ग्लैंड है वो अंडर एक्टिव हो। दोस्तों जो थायराइड हार्मोन होता है हमारा, ये हमारी बॉडी में अलग-अलग तरह के हार्मोन्स को जनरेट करने के लिए, पैदा करने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है और अलग-अलग तरह के हार्मोन्स से इंटरेक्ट करके हमारी लेडीज़ की जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसको भी रेगुलेट करने का काम करता है। तो अगर कोई डिस्टर्बेंस आ जाता है हार्मोन के अंदर, इस थायराइड हार्मोन के अंदर, तो उसकी वजह से इरेगुलर मेंसेस होना या हैवी ब्लीडिंग होना मेंसेस के दौरान एक बहुत ही कॉमन लक्षण पाया जाता है लेडीज़ के अंदर। तो दोस्तों ये थे वो 10 लक्षण जो कि अंडर एक्टिव थायराइड ग्लैंड की तरफ इशारा करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके अंदर hypothyroidism हो सकता है। दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आज आपने कुछ ना कुछ नया तो ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक बड़ा सा लाइक दीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए ताकि और लोग भी इससे कुछ सीख पाएँ और अपने आप को थायराइड जैसी बीमारी से सेफ रख पाएँ। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस टाइम आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमारे साथ इस सफ़र में बने रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.